Hey guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस, आज की वीडियो में मैं आपके साथ जशन की Hair Care Routine की वीडियो शेयर करने लगी हूँ, ऑयलिंग की वीडियो शेयर करने लगी हूँ। हमने जशन को करवाया है हेयर वॉश और आफ्टर हेयर वॉश अब हम करेंगे उसके ऑयलिंग मस्टर्ड ऑयल के साथ। विंटर एंड समर दोनों में मैं मस्टर्ड ऑयल यूज़ करती हूँ। इसी ऑयल से उसके बाल इतने ज़्यादा सुंदर हो गए हैं। तो गाइज़, आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को कर दे सब्सक्राइब। तो गाइज़, आप देख सकते हैं जशन के बाल अब बिल्कुल अच्छी तरह से ड्राई हो गए हैं, अच्छी तरह से सूख चुके हैं। नेचुरली मैं उसके बालों को सूखने देती हूँ, किसी भी ड्रायर वगैरह का यूज़ मैं नहीं करती हूँ। तो हमेशा हमें अपने बालों को नेचुरली ही सूखने देना चाहिए। जशन के बाल, बालों की लेंथ ना बड़ी जल्दी जल्दी इंक्रीज़ हो रही है, बहुत तेज़ी से उसके बाल बढ़ रहे हैं। तो दो ढाई साल हो गए हैं आपको भी जशन को देखते हुए। तो आप सबने देखा है कि जशन को मैं आयुष शैम्पू यूज़ करती हूँ और ऑयलिंग के लिए मैं जस्ट मस्टर्ड ऑयल ही यूज़ करती हूँ। इसके अलावा या फिर मैं पैराशूट ऑयल या आंवला ऑयल कभी कभार यूज़ कर लेती हूँ। वैसे रूटीन में मैं मस्टर्ड ऑयल ही यूज़ करती हूँ। इतना अच्छा वाला ऑयल है, हर टाइम आपको अपनी किचन में ये वाला ऑयल मिल जाएगा, आपको मार्केट जाने की ज़रूरत नहीं है, कुछ भी आपको एक्स्ट्रा पैसे खर्चने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ ये वाला ऑयल आप बारह महीने यूज़ कीजिए, अच्छी तरह से ऑयलिंग कीजिए, बिल्कुल नीट एंड क्लीन बालों पर इस ऑयल को लगाएं। हफ्ते में दो बार ये वाला ऑयल लगाएं, मसाज करें, हफ्ते में दो बार हेयर वॉश करें। आपको कुछ और करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपके बाल इतने ज़्यादा नेचुरली सुंदर हो जाएंगे, स्ट्रॉन्ग हो जाएंगे, हेल्दी बनेंगे। जशन की तो अभी आ, मतलब एज भी इतनी ज़्यादा कम है, तो बाल उसके इतने ज़्यादा लंबे हैं, आ, मतलब उसके बालों की सारी केयर मुझे ही करनी पड़ती है। बट आप अगर ख़ुद भी अपने बालों की अच्छी तरह से केयर करेंगे तो आपके बाल भी इतने लंबे हो सकते हैं। बस आपको अच्छी तरह से ऑयलिंग करनी है, लेंथ पर, स्कैल्प पर ब्रेड बनाकर रखनी है, हफ्ते में दो बार हेयर वॉश करना है, अच्छा वाला नेचुरल हर्बल शैम्पू यूज़ करना है। आप चाहे तो कंडीशनर का यूज़ भी कर सकते हैं, सीरम का यूज़ भी कर सकते हैं। ये चीज़ें हमारी बालों को किसी भी तरह का कोई भी नुकसान नहीं करती हैं। मार्केट में बहुत से ऑयल आ चुके हैं, मतलब मैं कोई भी ऑयल नहीं यूज़ करती हूँ, मुझे सिर्फ़ और सिर्फ मस्टर्ड ऑयल ही पसंद है। इस ऑयल से ना तो आपको इचिंग की प्रॉब्लम होती है, ना तो आपको डेंड्रफ की प्रॉब्लम होती है, ना ही कोई स्कैल्प इन्फेक्शन होती है। और इसकी स्मेल भी मुझे इतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं लगती है, बिल्कुल लाइट वेट इस लाइट वेट ऑयल है। मतलब लगा कर ना, अगर इसके अलावा मैं कोई और ऑयल जशन के बालों में लगा दूँ ना तो वो बोला बहुत ज़्यादा इरिटेट हो जाता है कि ये मेरे बालों में क्या लगा दिया है, मेरा सिर दर्द होने लग गया है। मस्टर्ड ऑयल सबसे ज़्यादा बेस्ट है, इसके रिज़ल्ट अगर आप दो से चार महीने रेगुलर ये वाला ऑयल लगाएंगे ना और अच्छी तरह बालों पर शैम्पू करेंगे, ब्रेड बनाकर रखेंगे, तो आपको भी, आप खुद मुझे कमेंट करेंगे कि आपने बहुत अच्छी आ, मुझे आ, हमें hair care hair care routine बताई है, हमारे बालों में बहुत ज़्यादा फ़र्क आया है। क्योंकि मुझे भी दो ढाई साल हो गए हैं ये सभी चीज़ें यूज़ करते हुए और आप भी रेगुलर जशन को देख रहे हैं कि उसके बाल कितने ज़्यादा लंबे हो गए हैं और लंबे लंबे बालों के साथ साथ ना उसके बाल काफ़ी ज़्यादा हेल्दी हैं, स्ट्रॉन्ग है, डैंड्रफ की प्रॉब्लम नहीं है, हेयर फॉल की प्रॉब्लम बिल्कुल नहीं है। तो ये सभी चीज़ों का अगर आप भी ध्यान रखेंगे, अपनी अच्छी मतलब रूटीन आप बहुत अच्छी रखेंगे बालों की, डाइट अपनी अच्छी रखेंगे, तो आपको ऐसी हेयर फॉल की कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। तो देखिए जशन के बालों पर ना अच्छी तरह से मैंने ऑयलिंग की है। जशन के तो हमेशा मुझे ऑयल बहुत ज़्यादा लगाना पड़ता है क्योंकि ना उसके बाल लंबे हैं तो काफ़ी ज़्यादा ऑयल लग जाता है। एक तरह से Heavy Hair Oiling ही मुझे उसके बालों में करनी पड़ती है। तो ऑयलिंग करने के बाद अच्छी तरह से मैं उसके बालों पर कॉम्बिंग कर रही हूँ। टेंगल्स रिमूव करने हैं, टेंगल्स रिमूव करने में आधा घंटा लग जाता है क्योंकि बालों में इतने ज़्यादा टेंगल्स होते हैं, इतने ज़्यादा टेंगल्स होते हैं कि आ, मतलब रिमूव करने में ही मुझे आधा घंटा लग जाता है, इतनी उसे पेन होती है। हेयर फॉल की प्रॉब्लम नहीं है बट मतलब मैं उसके बालों में कंडीशनर या सीरम का यूज़ नहीं करती हूँ। अगर मैं वो भी चीज़ें यूज़ करूँ तो उसके टेंगल्स कम पड़ेंगे। तो धीरे धीरे करके इस तरह से बालों को फोल्ड फोल्ड करके मैं उसके आराम से टेंगल्स रिमूव करती हूँ। यहाँ पर वीडियो को मैंने फास्ट किया हुआ है तो मैंने बड़े आराम से उसके सभी टेंगल्स रिमूव किए हैं। थर्टी थर्टी मिनट्स मुझे लग गए थे उसके बालों में अच्छी तरह से टेंगल्स को रिमूव करने में। आप देख सकते हैं इस तरह से फोल्ड करके मैं उसके बालों में से टेंगल्स को रिमूव करती हूँ ताकि उसे बिल्कुल भी पेन ना हो। आप चाहे तो सीरम का और कंडीशनर का यूज़ भी कर सकते हैं। होप गाइज़ आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी होगी, ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगी। तो चलिए गाइज़ अब मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगी, तब तक के लिए thank you, bye.